Welcome, to my channel Entertainment TV.
कहानी जादुई अंडा और जादुई परी की। वनवानी गांव में महेश बाबू अपनी बेटी रूपाली के साथ रहते थे। रूपाली बचपन से ही दिमाग से थोड़ी कमज़ोर थी। वह शरीर से भले ही बड़ी हो गई थी, लेकिन अभी भी दिमाग से बिल्कुल बच्ची थी। वह दिन भर अपने खिलौनों के साथ खेलती रहती थी। फिर महेश बाबू ने अपनी बेटी रूपाली की शादी विवेक के साथ करा दी। महेश बाबू ने अपनी बेटी की शादी में दहेज के रूप में बहुत सारा सोना और रुपए दिए थे, ताकि रूपाली के ससुराल वाले रूपाली को कभी परेशान ना करें। शादी हो जाने के बाद रूपाली अपने पिता से कहती है, देखिए डैडी, अब तो मेरी शादी भी हो गई है। आपने कहा था कि जब मेरी शादी हो जाएगी तब आप मुझे परी रानी वाली डॉल ला कर देंगे। कहाँ है मेरी परी वाली डॉल? रूपाली की बात सुनकर विवेक और उसकी माँ चौंक जाते हैं। रामू, रूपाली बेबी की डॉल लेकर आओ। महेश बाबू का नौकर रामू रूपाली बेबी की डॉल लेकर आता है। डॉल मिलते ही रूपाली उस डॉल से सबके सामने खेलने लगती है। अपनी बहू रूपाली को ऐसे डॉल से खेलता देख रूपाली की सास फुलवा देवी डर जाती है और वह सोचने लगती है, दहेज की लालच में आकर मैंने अपने बेटे की शादी इस लड़की से करवा तो दी है, लेकिन अभी इसे तोड़ नहीं सकती हूँ। अगर अभी इस शादी को तोड़ दिया तो सारा दहेज लौटाना होगा, इसलिए बेहतर होगा कि इस एक साल तक इसे झेल लेती हूँ। एक साल बाद महेश बाबू से कह दूंगी कि उसकी बेटी पागल है और वह इस शादी के लायक नहीं है। आप अपनी बेटी को यहाँ से ले जाइए, तब मुझे यह दहेज भी नहीं लौटाना होगा। विवेक अपनी माँ का एक लौता बेटा था। फुलवा देवी अपने बेटे को जो भी कहती, विवेक उसे आंख बंद करके मान लेता था। समय बीतता गया। अब विवेक और रूपाली की शादी को एक वर्ष हो चुके थे। अब चालाक फुलवा देवी ने अपना खेल चालू किया। अब फुलवा देवी रूपाली को जली कटी बातें सुनाने लगी। हाय राम, यह मैंने क्या कर दिया। अपने इकलौते बेटे की शादी तुझ जैसी पागल लड़की से कर दी। मेरे तो भाग ही फूट गए। जिस दिन से शादी करके मेरे घर आई है, तब से मेरे बेटे को बस परेशान करके रखा है। शरीर से तो भले ही तू बड़ी हो, लेकिन अक्ल से आज भी पैदल है। तेरे जैसी बददिमाग मेरी इच्छा पूरी करेगी कैसे?
अब तो बस भगवान ही मेरी इच्छा पूरी कर सकते हैं। कौन सी इच्छा सासू माँ, मुझे बताइए। पोता पोती देखने की इच्छा है, पर तू पागल इसे क्या समझेगी? तुझे क्या पता कि बच्चे कैसे होते हैं। तो सासू माँ, आप ही मुझे बता दीजिए ना कि बच्चे कहाँ से आते हैं। हे भगवान, अब मैं तुझे यह भी बताऊं कि बच्चे कैसे पैदा होते हैं। यह सब सुनने से पहले भगवान तुझे, तूने मुझे उठा क्यों नहीं लिया, या इस पागल को ही उठा लो। आप गुस्सा क्यों हो रही हो? बताइए ना सासू माँ, बच्चे कहाँ से मिलते हैं? बाजार से मिलते हैं, जा जाकर खरीद ला वहां से। बस इतनी सी बात सासू माँ, मैं अभी जाती हूँ और वहाँ से एक बच्चा खरीद कर ले आती हूँ और आपकी इच्छा पूरी कर देती हूँ। रूपाली अपनी अलमारी से एक सोने के सिक्के से भरा बैग लेकर घर से बाजार के लिए निकल पड़ती है बच्चा खरीदने के लिए। रूपाली बाजार पहुंचकर ढूंढने लगती है। यहाँ बच्चे कहाँ पर मिलते होंगे? किसी से पूछ लेती हूँ। सुनिए दीदी, यहाँ पर बच्चे कहाँ पर मिलते हैं? बच्चे? किसके बच्चे? इंसान के बच्चे दीदी। इंसान के बच्चे? तुम क्या करोगी उन बच्चों का? बताओ ना दीदी, कहाँ मिलेंगे इंसान के बच्चे? यह तुम क्या कह रही हो? कहीं पागल तो नहीं हो? चल भाग यहाँ से, पता नहीं कहाँ कहाँ से चले आते हैं ऐसे पागल लोग। भागती है या नहीं यहाँ से, वरना पीट पीट कर तेरा बुरा हाल कर दूंगी। चल भाग यहाँ से। रूपाली को हर कोई पागल समझकर धुतकार देता। रूपाली यहाँ वहाँ बच्चे की दुकान देखने लगी। तब उसे एक दुकान दिखी जहाँ पर भेड़ बकरियों के बच्चे बिक रहे थे। रूपाली ने उस दुकान पर जाकर पूछा, भैया क्या आप इंसान के भी बच्चे बेचते हो? क्या बकवास कर रही हो, निकलो यहाँ से पागल कहीं की। रूपाली जिस भी दुकान में जाकर पूछती वहां से भगा दी जाती। हर कोई उसे धुतकार रहा था। वहीं पास में एक चालाक दुकानदार यह सब देख सुन रहा था। उसने सोचा,
यह तो कोई पागल लग रही है, लेकिन इसने बहुत सारे सोने के गहने पहन रखी है। कोई रईस घर की औलाद होगी, क्यों ना मैं इसे बेवकूफ़ बनाकर इसके सारे गहने ले लूं।
तब उस ठग दुकानदार ने अपना भेष बदलकर एक साधु का भेष धारण कर लिया और रूपाली के पास आकर कहता है,
अलख निरंजन अलख निरंजन, आओ आओ मेरे पास आओ पुत्री, मैं जानता हूँ कि तुम्हें क्या चाहिए। तुम्हें एक बच्चा चाहिए है ना पुत्री?
हाँ बाबा जी, मुझे एक इंसान का बच्चा चाहिए है। क्या आप मुझे एक बच्चा दे सकते हो?
हाँ पुत्री, यहाँ आकर बैठ जाओ।
फिर वह बहरूपिया दुकानदार मंत्र पढ़ने का नाटक करने लगा। कुछ देर बाद रूपाली कहने लगी, अरे बाबा जी, आप तो मुझे बच्चा देने वाले थे ना?
हाँ पुत्री, देता हूँ बच्चा, लेकिन बच्चा खरीदने के लिए ढेर सारे पैसे लगते हैं।
हाँ बाबा जी, मेरे पास पोटली भर के सोने के सिक्के हैं, यह आप ले लो। रूपाली ने उस दुकानदार को वह सोने के सिक्कों से भरी पोटली दिखाई। देखकर उस ठग दुकानदार के होश उड़ गए।
बस इतना ही रुपया है पुत्री तुम्हारे पास?
हाँ बाबा जी, बस इतने ही सोने के सिक्के हैं मेरे पास।
पुत्री, बस इतने पैसे में तो इंसान का बच्चा तो नहीं, पर इंसान का एक अंडा ही आ पाएगा।
ठीक है बाबा जी, मुझे चलेगा, लेकिन उसे फोड़कर बच्चा तो बाहर आएगा ना?
हाँ पुत्री, जरूर बाहर आएगा, पर थोड़ा सा इंतजार करना होगा।
हाँ हाँ, मैं इंतजार करूंगी। उस ठग दुकानदार ने पहले से ही एक मिट्टी का अंडा बनाकर उस पर सफेद रंग का पेंट करके एक पेड़ के नीचे छुपाकर रख दिया था। फिर उस ठग दुकानदार ने उस मिट्टी के सफेद अंडे को लाकर रूपाली को दे दिया। इतना बड़ा अंडा?
हाँ, ये इंसान का अंडा है, बड़ा तो होगा ही ना।
हाँ, आप ठीक कह रहे हैं बाबा जी, यह लीजिए पैसे। रूपाली उस मिट्टी के अंडे को लेकर वहां से जाने लगी। तब उस ठग ने कहा,
संभल कर जाना बेटी, रास्ता बहुत खराब है, अंडा कहीं गिरकर फूट ना जाए।
हाँ बाबा जी, मैं ध्यान रखूंगी। रूपाली बहुत खुश हो गई और चलते चलते खुद से बातें करने लगी। अब तो मेरा भी एक बच्चा होगा। जब यह अंडा फूटेगा तो उसमें से एक बच्चा निकलेगा और वह बच्चा जब बड़ा होगा तो उसके साथ मैं खेलूंगी। सासू माँ की इच्छा भी पूरी हो जाएगी।
चलते चलते रास्ते में रूपाली को एक महल दिखाई दिया। ऐसा महल तो रूपाली ने अपने सपने में देखा था। यह महल तो परियों के महल जैसा है, जिसे मैं अपने सपने में देखती थी। शायद महल के अंदर भी परी रानी होगी। क्यों ना इस अंडे को मैं परी रानी को जाकर दिखाऊँ। यह सोचकर रूपाली उस अंडे को महल के अंदर ले जाती है तो वहाँ सचमुच में एक सुंदर सी परी उतरती है। रूपाली ने अंडे को परी के सामने लाकर रख दिया। तुम कौन हो पुत्री और यहाँ परियों के महल में क्यों आई हो? मैं तुम्हारी क्या सहायता कर सकती हूँ पुत्री? परी रानी, आप अपने जादू से मेरी इच्छा पूरी कर दो। मेरे साथ कोई नहीं खेलता, मुझसे बात भी नहीं करता, मुझे पगली पगली कहते हैं। मुझे एक इंसान का बच्चा चाहिए जो मेरे साथ हर वक्त रहे। आप अपनी गुड विश इस अंडे को दे दो और इस अंडे का ख्याल भी रखना। तुम चिंता मत करो पुत्री, जैसा तुम चाहती हो वैसा ही होगा। अब मैं तुम्हें तुम्हारी हर इच्छा पूरी हो इसका वरदान देती हूँ। अब तुम्हें कोई पगली नहीं कहेगा। इतना कहकर उस रानी परी ने अपनी जादुई छड़ी से एक सुनहरा कवच निकाला। उस कवच ने अंडे को चारों तरफ़ से ढक लिया, फिर उस अंडे में जान छिड़क दी। शुक्रिया रानी परी। इस अंडे से जब बच्चा निकलेगा तो मैं उसका हमेशा ख्याल रखूँगी ताकि कोई उसे पागल ना समझे। अब मैं चलती हूँ। इतना कहकर रूपाली अंडे को लेकर अपने ससुराल पहुँच जाती है। सासू माँ, मैं इंसान के अंडे को ले आई हूँ। अब इसमें से मेरा बच्चा निकलेगा जो आपको दादी दादी कहेगा। अरे बेवकूफ, यह तू कहाँ से ले आई? इंसान का अंडा भी होता है क्या? होता है सासू माँ। यह इंसान का अंडा मुझे एक साधु जी ने दिया है और कहा है कि इंसान का बच्चा इसे फोड़कर खुद बाहर आ जाएगा।
पागल कहीं की, तूने तो ज़िंदगी ही मेरी बर्बाद कर दी। चल यहाँ से, तेरे बाप को जाकर तेरा यह कारनामा दिखाता हूँ।
विवेक और उसकी माँ रूपाली को अंडे के साथ उसके पिता के घर ले आती है।
देखिए ससुर जी, आपकी पागल बेटी क्या कारनामा करके आई है। इसे खेलने के लिए एक बच्चा चाहिए था, तो यह ना जाने कहाँ से यह अंडा उठाकर ले आई और कह रही है कि यह इंसान का अंडा है और इसमें से बच्चा भी निकलेगा। बताइए।
रूपाली के पिताजी महेश बाबू शर्मिंदा होकर अंडे को देखने लगे।
बेटा, यह क्या है? इंसान का बच्चा अंडे से बाहर नहीं आता है।
पिताजी आएगा, इस अंडे से बच्चा जरूर आएगा।
क्या कह रही हो बेटी, ऐसा कैसे हो सकता है?
होगा पिताजी, जब यह फूटेगा तब इसमें से एक इंसान का बच्चा निकलेगा। रूपाली के इतना बोलते ही वह अंडा हिलने लग गया, उसमें दरार आ गई, तभी वह अंडा फूट गया। अंडा फूटते ही उसमें चमकती रोशनी के साथ एक बच्चा निकला और बच्चे की रोने की किलकारी से घर गूंज उठा। तब वहां खड़े सभी लोग यह देखकर दंग रह गए कि अंडे के अंदर से इंसान का बच्चा कैसे निकल गया। रूपाली बहुत खुश हो जाती है यह सब देखकर। बच्चा, मेरा बच्चा, देखो पिताजी, देखो सासू माँ, अंडे से मेरा बच्चा आ गया है। वहां खड़े सभी लोगों को अपनी आंखों से देखने के बाद भी यकीन नहीं कर पा रहे थे। यह चमत्कार उस जादुई परी का था जिसने उस मिट्टी के अंडे में जान छिड़क दी थी। यह बच्चा उस जादुई परी ने रूपाली का अकेलापन दूर करने के लिए उपहार स्वरूप दिया था। आखिरकार वहां खड़े सभी लोगों ने इस बात को मान ही लिया कि इंसान का भी अंडा होता है। और कुछ सालों बाद जब रूपाली का बच्चा बड़ा हो जाता है तब रूपाली की दिमागी हालत भी ठीक हो जाती है। अब वह बाकी लोगों की तरह जीवन बिताने लगी और अपने बच्चे के प्रेम में वह नॉर्मल हो गई थी। और रूपाली की सास और विवेक दोनों रूपाली और उस बच्चे के साथ खुशी-खुशी रहने लगते हैं। अब रूपाली को कोई भी परेशान नहीं करता था। दोस्तों, हमें भी अपने जीवन में हमसे छोटे या कमज़ोर लोगों को कभी परेशान नहीं करना चाहिए। वह हमसे कमज़ोर हैं ऐसा सोचकर उनकी अवहेलना कभी नहीं करनी चाहिए। अगर आपको हमारी ये कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और आगे भी ऐसी ही अच्छी-अच्छी कहानियाँ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। हम फिर मिलेंगे दोस्तों अगली कहानी के साथ।